हेलो दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Topic Study में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज मैथ की वीडियो में हम देखने वाले हैं मैथ के Top 100 Questions सीरीज का पार्ट 1। इससे पहले भी मैं कई सीरीज अपलोड कर चुका हूं, कंप्लीट हो चुकी है 50 क्वेश्चन की, 200 क्वेश्चन की, उनके लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, वहां से जाके आप देख लेना। कई दिनों से, पिछले कई दिनों से UP POLICE के जो स्टूडेंट हैं वो कमेंट कर रहे थे कि सर हमारा एग्जाम बहुत ही नज़दीक आ गया है और आप एक छोटा सा क्रैश कोर्स बनाइए 50 से 100 क्वेश्चन का, जिसमें पूरी मैथ कवर हो जाए, जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, वो कवर हो जाए। तो ये मैं बता दूं आपके लिए आखिरी मौका है। मैं इसमें आपके लिए 100 क्वेश्चन ऐसे लेके आऊँ जिसमें पूरी मैथ कवर हो जाएगी, हर एक टॉपिक से क्वेश्चन लूंगा और जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, वो मैं आपको कवर करा दूंगा। बट आपको भी छोटा सा सपोर्ट दिखाना पड़ेगा। वीडियो को जितना हो सके लाइक करिएगा और अपने हर एक group, Facebook group, WhatsApp group में शेयर करिएगा ताकि मैक्सिमम स्टूडेंट की हेल्प हो सके। ठीक है, अगर आप चाहते हैं आपको सारे पार्ट मिल जाए, पहला पार्ट है, दूसरा, तीसरा, चौथा, जितने भी पार्ट में होगा 5 से 6 दिन में 100 क्वेश्चन मैं कराने वाला हूं। और साथ ही साथ Reasoning और online test की भी वीडियो आपको मिलती रहे तो नीचे रेड कलर के बटन को दबा करके बेल आइकन को जल्दी से ऑन कर लीजिएगा, आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचना स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, बस आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट यही है कि वीडियो को शेयर कर देना, मैक्सिमम स्टूडेंट की हेल्प हो जाएगी। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कवर करने वाला हूँ। चलिए पहला क्वेश्चन है, किसी वस्तु को 1200 में बेचने पर प्राप्त लाभ उसे 800 में बेचने पर उठाई गई हानि का 3 गुना है, तो उस वस्तु का क्रय मूल्य क्या है? आपको सीपी बताना है, कॉस्ट प्राइस उस वस्तु का बताना है। देखिए अगर मैं किसी वस्तु को 800 रुपये में बेचता हूं तो मुझे जितना लॉस होता है, जितनी हानि होती है, वो 1200 रुपये में बेचने पर जितना प्रॉफिट होता है वो उसका 3 गुना होता है। यानी कि अगर मुझे यहाँ पे कुछ लॉस हुआ है, वो लॉस, उस लॉस का 3 गुना मुझे प्रॉफिट हुआ है अगर मैं उसे 1200 रुपये में बेच देता हूँ। अभी टेंशन बिल्कुल मत लीजिए, धीरे धीरे समझ में आ जाएगा। अब मैं क्या कर रहा हूँ, ये सेलिंग प्राइस मेरी 1 है, अगर 1200 में बेचता हूँ तो प्रॉफिट होता है, 800 रुपये में बेचता हूँ सेलिंग 2 है मेरी, इसमें लॉस होता है। दोनों का डिफरेंस क्या है, 400 है। इसका मतलब ये 400 में इंक्लूड है प्रॉफिट भी और लॉस भी। अगर इन दोनों का डिफरेंस मैं निकाल रहा हूँ, इसका मतलब क्या है भाई, ये 400 जो आया इसमें प्रॉफिट और लॉस दोनों इंक्लूड है। और जो इन्होंने रेशो मुझे बताया है प्रॉफिट एंड लॉस का, वो बताया है कि लॉस का 3 गुना है प्रॉफिट, तो इसका मतलब लॉस अगर 1 है तो प्रॉफिट कितना हो जाएगा, 3 हो जाएगा। तो थ्री is to one का मेरे पास रेशो है प्रॉफिट और लॉस का। अब जो 400 है इसमें प्रॉफिट भी इंक्लूड है और लॉस भी इंक्लूड है, तो सबसे पहले मैं इस 400 में से प्रॉफिट और लॉस को अलग-अलग कर लेता हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है यहाँ तक। तो 400 को मैं 3 और 1 दोनों को प्लस करूंगा क्योंकि दोनों का रेशो है और दोनों का प्रॉफिट और लॉस का जो सम पता है मुझे 400 है, तो 400 को 4 से भाग करूंगा और 3 से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो मेरे पास प्रॉफिट आ जाएगा। दोस्तों समझ में आ रहा है ना? अगर समझ में आ रहा है तो एक लाइक कर दीजिए ताकि मुझे पता चल सके कि आपको समझ में आ रहा है। ठीक है, 400 को फिर 4 से डिवाइड करूंगा और 1 से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो 100 मेरा लॉस आ गया। अब इस 300 और 100 से मुझे क्या पता चलता है कि जो ये डिफरेंस था इसमें 100 तो मेरा लॉस था और 300 मेरा प्रॉफिट था। और जो कंडीशन यहाँ पे क्वेश्चन में बताई गई थी कि 3 गुना है प्रॉफिट लॉस का, तो लॉस का 3 गुना ही है प्रॉफिट, ये भी मेरे को पता चल गया। बस अब आपको क्या निकालना है, क्रय मूल्य। अगर आप 1200 में देखें तो 1200 में प्रॉफिट इंक्लूड है, तो इसका मतलब इसमें से 300 माइनस कर दीजिए तो 900 आपका सीपी आ गया, यानी कि क्रय मूल्य। अगर 800 देखा जाए तो इसमें लॉस हुआ था आपको, तो इसका मतलब लॉस में आपको 100 प्लस करना पड़ेगा, तो ये 900 जो आपका आया है ये आपका सीपी हो जाएगा। भाई समझ में आया ना? देखिए जब भी हम किसी चीज़ में निकालते हैं कि कॉस्ट प्राइस हम निकालते हैं, क्रय प्राइस हम निकालते हैं, तो जब प्रॉफिट होता है इसका मतलब क्रय प्राइस से ऊपर चला गई आपकी चीज़ें, तो उसे नीचे लेके आना पड़ेगा। तो नीचे लेके आएंगे कितने से, जितने से ऊपर गई थी, तो तीन से तीन सौ से ऊपर गई थी क्योंकि 300 रुपये का प्रॉफिट हुआ था, तो ये आपका 900 आ गया। अगर आप इसमें से देखें तो इसमें से माइनस करना पड़ेगा। अगर 800 देखें तो 800 में क्या हुआ आपका नीचे चला गया क्योंकि लॉस हुआ था, तो इसमें ऊपर ले आइए कितने से, 100 से, तो ये आपका 900 हो जाएगा, यानी कि 900 आपका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों कई कंडीशन आपकी इसमें क्लियर हो गई। कई बार प्रॉफिट ऐसे ही पूछ लिया जाता है, यानी कि प्रॉफिट कितना है या लॉस कितना है ये भी आपसे पूछ लिया जाता है, तो इसमें कई प्रॉब्लम आपकी सोल्व हो गई। आई होप कि आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन है आपका, एक आयतकार, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, एक आयतकार खेत की लंबाई और चौड़ाई के बीच थ्री इज टू टू का अनुपात है, 3 और 2 का अनुपात है लंबाई और चौड़ाई के बीच। यदि उसकी लंबाई 5 मीटर बढ़ा दी जाए, अगर लंबाई 5 मीटर बढ़ा दी जाए तो उसका क्षेत्रफल 200 वर्ग मीटर बढ़ जाता है। उस आयतकार खेत की चौड़ाई कितनी है ये आपको बताना है। भाई यहाँ पे आयतकार क्षेत्र जो खेत है उसकी चौड़ाई आपको बतानी है। अब मुझे ये बताइए, जो लंबाई और चौड़ाई का रेशियो यहाँ पे बताया, अब ये बताइए पहले क्षेत्रफल क्या होता है, लेंथ इंटू ब्रेथ, पता है ना सभी बच्चों को। तो लेंथ इंटू अगर ब्रेथ मैं कर देता हूँ, यानी कि लंबाई गुणा चौड़ाई कर देता हूँ, तो यहाँ पे क्या आ जाता है, मेरा क्षेत्रफल आ जाता है। अब क्षेत्रफल में यहाँ बताया जा रहा है कि लंबाई को 5 मीटर बढ़ा दिया गया है, तो एल प्लस फाइव मैं करूँगा, ठीक है। एल में मैंने 5 प्लस कर दिया, मुझे नहीं पता अभी लेंथ कितनी है बट रेशो पता है 3 है, तो लेंथ प्लस 5 मैंने किया, मल्टीप्लाई किया ब्रेथ से, और यहाँ पे क्या किया, माइनस एल इंटू बी, यानी कि लेंथ इंटू ब्रेथ, यानी कि पहले वाली लंबाई जो चौड़ाई थी मेरी उसे मैं उसमें से माइनस कर दूंगा बढ़े हुए में से, तो 200 मीटर का डिफरेंस आ जाएगा, क्योंकि 200 जो वर्ग मीटर बढ़ा है वो किसकी वजह से बढ़ा है, जब 5 मीटर में लेंथ बढ़ा देता हूँ, समझे आप इस चीज़ को। तो बढ़े हुए में से पहले वाली लेंथ इंटू ब्रेथ में माइनस करूँ तो आपका 200 ये आता है, यानी कि 200 बढ़ा हुआ जो वर्ग आया है, क्षेत्रफल जो 200 बढ़ा हुआ है वो इस 5 की वजह से आया है, ठीक है। तो अब यहाँ पे मुझे लेंथ और ब्रेथ का रेशियो पता है, ठीक है, चौड़ाई लंबाई चौड़ाई का रेशियो पता है 3 और 2, यानी कि मैं यहाँ पे लेंथ की जगह लिख सकता हूँ three x plus five multiply B की जगह लिख सकता हूँ two B sorry two x, और यहाँ पे लिख सकता हूँ थ्री एक्स और मल्टीप्लाई टू एक्स। तो ये आपको पूरा समझ में आ गया होगा। तो बस अब आपको ये इक्वेशन सोल्व करनी है। भाई ये समझ में आया ना जो ऊपर वाली मैंने लिखी है, भाई लेंथ 5 मीटर से बड़ी है तो मैंने लेंथ को 5 मीटर से बढ़ा दिया, एल प्लस फाइव कर दिया और मल्टीप्लाई कर दी चौड़ाई से, ठीक है। अब यहाँ पे माइनस कर दिया जो पहले वाली लंबाई और चौड़ाई थी आपकी, जो पहले वाली लंबाई चौड़ाई थी उसे माइनस कर दिया मैंने इस बढ़ी हुई चौड़ाई में से, तो यही तो डिफरेंस आएगा ना निकल के, ठीक है। तो अब यहाँ पे आपको क्या करना है, इनको सोल्व करना है। सोल्व करेंगे तो क्या आएगा, टू की थ्री में करेंगे तो सिक्स एक्स हो जाएगा और टेन एक्स हो जाएगा, माइनस ये आपका सिक्स एक्स हो जाएगा, थ्री की टू में करेंगे और ये टू हंड्रेड। अब यहाँ पे इनको सोल्व कर लेते हैं। तो देखिए इन दोनों को प्लस करेंगे, sixteen x minus six x तो कितना बचेगा, टेन एक्स बराबर टू हंड्रेड, तो एक्स की वैल्यू आपकी ट्वेंटी आ जाएगी। तो चौड़ाई कितनी आ गई दोस्तों, चौड़ाई यहाँ पे आपकी कितनी दे रखी है, टू दे रखी है, यानी कि टू एक्स। तो यहाँ पे आपको टू की एक्स की जगह ट्वेंटी रख देना है, तो टू की मल्टीप्लाई ट्वेंटी में करेंगे तो फोर्टी मीटर आपका राइट आंसर आ जाएगा। इस टाइप के क्वेश्चन बहुत सारे एग्जाम में देखने को मिलते हैं। आई होप कि आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन रहने वाला है दोस्तों, ध्यान से समझिएगा, ये वाला भी बहुत बार पूछा जाता है। यहाँ पे है, सागर ने 20% वार्षिक साधारण ब्याज की दर से कुछ रास, आ, कुछ राशि प्रमोद से प्राप्त की। दो वर्ष के बाद उसे कुल भुगतान के लिए तैंतालीस हज़ार चार सौ अदा करने पड़े, कर्ज की राशि थी। यानी कि आपको सीधा सीधा प्रिंसिपल अमाउंट यानी कि मूलधन आपको बताना है। क्वेश्चन में क्या क्या दे रखा है, अमाउंट। सबसे पहले अमाउंट को समझते हैं क्या होता है। इसको बोलते हैं मिश्र धन, हिंदी में बोलते हैं मिश्र धन। मिश्र धन में आपका जो प्रिंसिपल, जो आपका मूलधन होता है वो, और जो साधारण ब्याज है वो, दोनों प्लस करके लिखा होता है। तो ये आपको दे दिया गया है तैंतालीस हज़ार चार सौ, यानी कि इसमें इंटरेस्ट भी है और इसमें मूलधन भी है। अगर मैं इसमें से इंटरेस्ट माइनस कर दूं तो मेरा प्रिंसिपल यानी कि मूलधन बच जाएगा, वही मेरे को निकालना है। तो बस इतना ही काम आपको करना है। यहाँ पे जो बताया गया है इंटरेस्ट रेट बीस परसेंट का बताया गया, तो आर आपने बीस परसेंट लिख लिया। कितने ईयर का है, दो साल का, ठीक है, दो वर्ष के बाद दिया है ना, तो दो साल का आपका टाइम हो गया। प्रिंसिपल अमाउंट आपको बतानी है, प्रिंसिपल अमाउंट माने मूलधन आपको बताना है। अब मैं यहाँ पे क्या लिख रहा हूँ, चालीस परसेंट मैंने कर दिया। यहाँ पे क्या क्या लिखा मैंने, अमाउंट को एक सौ चालीस परसेंट। समझिए इसको, ये समझ में आ गया तो समझिए क्वेश्चन हो गया। भाई रेट को मैंने चालीस परसेंट लिख दिया। आप सभी को पता है जो साधारण ब्याज होता है वो फिक्स होता है, यानी कि जो फर्स्ट ईयर में लगेगा, सेकंड ईयर में लगेगा, थर्ड ईयर में लगेगा, वो सेम रहेगा। तो इसका मतलब बीस परसेंट आपका पहले ईयर में लगा, बीस फिर आपका नेक्स्ट ईयर में लगा, यानी कि टोटल आपका चालीस परसेंट इंटरेस्ट बढ़ा होगा। साधारण ब्याज चालीस परसेंट बढ़ा होगा, तो अमाउंट कितना बन गया होगा, हंड्रेड परसेंट से एक सौ चालीस हो गया होगा। भाई हंड्रेड परसेंट होती है हमारी एक वैल्यू जो कि मूलधन होती है हंड्रेड परसेंट, अब उसमें चालीस परसेंट बढ़ जाएगा तो एक सौ चालीस परसेंट हो जाएगा। इसका मतलब मेरा ये जो अमाउंट लिखा है यहाँ पे ये एक सौ चालीस परसेंट के इक्वल है, और मेरे को चाहिए क्या, हंड्रेड परसेंट जो कि मेरा मूलधन था, मेरे को सिर्फ मूलधन चाहिए। तो अब आपको सीधा सीधा तैंतालीस हज़ार चार सौ को एक सौ चालीस से भाग करना है और सौ से गुणा कर देना है, बस आपका इतना ही काम था, बाकी क्वेश्चन हो चुका है। जीरो से जीरो काटेंगे, दो से सात बार जाएगा, दो से पाँच बार जाएगा, सात से जाएगा तैंतालीस हज़ार चार सौ कितनी बार, छः हज़ार दो सौ बार, और छः हज़ार दो सौ की मल्टीप्लाई पाँच में करेंगे तो प्रिंसिपल अमाउंट आपका कितना आ गया, इकतीस हज़ार। दोस्तों यही आपका राइट आंसर हो गया। आई होप कि आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। ठीक है, चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। अगर किसी भी क्वेश्चन में डाउट रहता है तो फटाफट नीचे कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए कि सर इस क्वेश्चन में प्रॉब्लम है, आपको नेक्स्ट वीडियो में कवर करा दिया जाएगा, टेंशन बिल्कुल नहीं लेनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है टाइम एंड वर्क से। अगर दोस्तों वीडियो देखने में मजा आ रहा है, क्वेश्चन समझ में आ रहे हैं तो लाइक करना भूल मत जाइएगा, क्योंकि इसी से मोटिवेशन मिलता है इतनी जान से और इतनी लगन से बोलने के लिए। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है ए बी तथा सी अगला अलग अलग एक कार्य को 25 दिन, 40 दिन व 45 दिन में समाप्त कर सकते हैं। यानी कि ए बी सी का जो अलग अलग दिन का कार्य दे दिया है, यानी कि ये 25 दिन में किसी कार्य को कर सकता है, ये 40 दिन में किसी कार्य को कर सकता है और सी जो है वो 45 दिन में उसी कार्य को कर सकता है। ए अकेले पाँच दिन तक तथा बी अकेला दस दिन तक कार्य करके छोड़ देता है, यानी कि पहले पाँच दिन ए करेगा, फिर दस दिन तक बी करेगा और उसके बाद दोनों छोड़ के चले गए। शेष कार्य को सी पूरा करता है और जो बचा हुआ कार्य है उसको सी पूरा करता है। यदि कार्य समाप्त करने की कुल मजदूरी तीन हजार रुपये हो तो उसमें सी का हिस्सा क्या होगा, ये आपको बताना है। देखिए बहुत ही आसान क्वेश्चन है, बिल्कुल समझ में आ जाएगा। यहाँ पे सबसे पहले लिखिए जिसने जितने दिन में कार्य कर लेता है। ए 25 दिन में कर लेता है, बी 45 दिन में कर लेता है, सी 45 दिन में कर लेता है, ये आपने लिख लिया। इन सभी तीनों का हम ले लेंगे एलसीएम। एलसीएम आ गया 1800। देखिए आप या तो एलसीएम लीजिए या फिर कोई भी संख्या लीजिए, कोई भी जो आपके मन में एकदम यहाँ पे लिख दीजिए। बस थोड़ा सा ध्यान ये रखिएगा इन तीनों से भाग हो जानी चाहिए। अगर इन तीनों से भाग नहीं होगी तो क्वेश्चन पॉइंट में बन जाएगा, पॉइंट में बनते ही क्वेश्चन हार्ड हो जाएगा, बस इतना ध्यान रखिएगा। बाकी आप कोई भी संख्या ले सकते हैं, आप यहाँ छत्तीस सौ भी ले सकते हैं क्योंकि तीनों से डिवाइड हो जाएगा, और भी बहुत सारी डिजिट ले सकते हैं जो तीनों से भाग हो सकती है। मैंने लिखा है यहाँ पे 1800। अब 1800 को अगर मैं 25 से भाग करता हूँ तो ए का एक दिन का यूनिट वर्क आ जाता है, यानी कि ए एक दिन में बहत्तर यूनिट वर्क करता है। भाई इस 1800 के 25 दिन में कंप्लीट कर लेता है तो एक दिन में कितना करता है, 1800 को 25 से भाग करूंगा तो बहत्तर यूनिट एक दिन में करता है। 1800 को 40 से भाग करूंगा तो बी एक दिन में 45 यूनिट वर्क करता है। 1800 को 45 से भाग करूंगा तो सी एक दिन में 40 यूनिट वर्क करता है। अब यहाँ पे बोला गया था क्वेश्चन में कि ए अकेला पाँच दिन तक कार्य करता है, बी अकेला दस दिन तक कार्य करता है। तो जब ए एक दिन में बहत्तर यूनिट वर्क करेगा तो पाँच दिन में कितना कर लेगा, 360 यूनिट कर लेगा। समझा आप इस चीज़ को। फिर नेक्स्ट बोला जा रहा है बी अकेला दस दिन तक कार्य करता है तो बी एक दिन में पैंतालीस यूनिट वर्क करता है तो दस दिन में कितना कर लेगा, 450 यूनिट वर्क कर लेगा। दोनों ने मिलके 840 अभी तक वर्क किया, जो बचा उसे सी करेगा। इसका मतलब आठ सौ, अठारह सौ में से आठ सौ चालीस, आठ सौ दस, सॉरी आठ सौ दस को मैं माइनस कर दूं तो बचेगा कितना, 990। तो 990 को कौन करेगा, क्योंकि यहाँ पे बताया गया क्वेश्चन में कि बचे हुए कार्य को सी करेगा तो 990 को तो भैया सी करेगा ना, तो 990 को करेगा सी। अब मुझे पता चल गया कि ए करता है 360, बी करता है 450 और सी करता है 990। मैं आपको पहले भी बताया जो जितना कार्य करता है उसको उतना ही मजदूरी दी जाती है। तो मजदूरी 3000 रुपये इन के रेशो में डिस्ट्रीब्यूट कर दीजिए जिसने जितना किया। अब इसको भी शॉर्ट बना लेते हैं, अब इतनी बड़ी बड़ी अमाउंट में थोड़े डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। अब इनको लिखते हैं 360, 450 और 990। अब इसका रेशो कैसे बनाएंगे, तीनों में कॉमन जीरो है तो जीरो को कट कर दीजिए। इसको थ्री से कट करेंगे बारह बार जाएगा, इसको थ्री से कट करेंगे पंद्रह बार, इसको थ्री से कट करेंगे थर्टी थ्री बार, इसको भी फिर थ्री से कट करेंगे फोर बार जाएगा, ये भी पाँच बार जाएगा और ये भी ग्यारह बार जाएगा। यानी कि जो इनका प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूशन रेशो आया वो ये वाला रेशो आ गया। अब इसमें तीन हज़ार को डिस्ट्रीब्यूट कर दीजिए, यानी कि इन तीनों को प्लस करेंगे कितना ट्वेंटी, तो थ्री थाउजेंड को ट्वेंटी से हम भाग कर देंगे, डिवाइड कर देंगे। और पूछा किसका है, सी का रेशो, तो बस सी का ग्यारह है तो ग्यारह से मल्टीप्लाई कर दीजिए जल्दी से, और राइट आंसर आपका आ चुका है। ये जाएगा कितनी बार, वन फिफ्टी, मल्टीप्लाई कर दीजिए वन फिफ्टी की इलेवन में, तो कितना हो जाएगा सोलह सौ पचास। ठीक है, I hope कि आपको ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। बहुत इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन था, अच्छा क्वेश्चन था। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि किसी संख्या के 45% को दूसरी संख्या में जोड़ दिया जाए तो वह दूसरी संख्या का 1.35 गुना हो जाता है। पहली एवं दूसरी संख्या का अनुपात क्या है, अनुपात आपको बताना है। बहुत ही सिंपल है, एक्स वाई मान के क्वेश्चन को कर लेते हैं। यानी कि सबसे पहले मैंने माना पहली संख्या को एक्स और दूसरी संख्या को वाई। देखिए बहुत सारे बच्चे यहाँ पे बोल सकते हैं कि सर शॉर्ट ट्रिक नहीं है, ये बहुत ही अच्छी शॉर्ट ट्रिक है। अब यहाँ पे एक्स वाई की जगह आप ए बी लिख लीजिए, ठीक है, अगर एक्स वाई से डर लगता है तो ए बी लिख लीजिए, कोई टेंशन नहीं है। तो यहाँ पे हम मैंने पहली संख्या को माना एक्स, दूसरी संख्या को माना वाई। कॉन्सेप्ट भी क्लियर होना चाहिए ना, बिल्कुल डायरेक्ट शॉर्ट ट्रिक अगर मैं कोई फॉर्मूला बता दूँ आप उसे रख के तो कर लेंगे, बट एग्जाम में ध्यान नहीं आएगा, ठीक है ना। अब यहाँ पे बोला गया कि एक पहली संख्या का 45%, पहली संख्या का 45% में दूसरी संख्या को जोड़ दिया जाए तो वो इसका 1.5 गुना हो जाता है। तो पहली संख्या का 45% कैसे निकालेंगे, x multiply forty five upon hundred plus दूसरी संख्या का 1.5 पर गुना हो जाता है। तो यानी कि दूसरी संख्या का 1.5 गुना कैसे होगा, 1.35 मल्टीप्लाई वाई करेंगे तो 1.35 वाई हो जाएगा, यानी कि इसके इक्वल हो जाता है। जब मैं पहली संख्या का 45% निकाल के और दूसरी संख्या को प्लस कर देता हूं तो वो 1.35 गुना हो जाता है दूसरी संख्या का। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल नहीं होगी, मुझे पता है। फिर दूसरा यहाँ पे नेक्स्ट वाली इक्वेशन को जब हमने सोल्व किया तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, पैंतालीस एक्स अपॉन में हंड्रेड, ठीक है, और इस y वाले को मैं एक साइड में ले आऊंगा तो ये इधर जाएगा, तो या फिर इसको इधर ले आइए, माइनस हो जाएगा, तो y minus one thirty five y हो जाएगा, ठीक है। जब ये इस साइड में आएगा और ये इस साइड में आएगा तो ये आपका फोर्टी फाइव एक्स अपॉन में हंड्रेड हो जाएगा। ये कितनी बार जाएगा भाई, ये अगर मैं देखूँ यहाँ से ये चला जाएगा आपका फाइव से ट्वेंटी टाइम और ये चला जाएगा नाइन टाइम, ठीक है। अब यहाँ से मैं one point three five y में से वाई को माइनस करूंगा तो कितना बच जाएगा आपका, पॉइंट थ्री फाइव बच जाएगा। Point three five y upon में मैंने यहाँ पे पॉइंट हटाया और दो जीरो लगा लिया, यानी कि हंड्रेड बढ़ा लिया। तो यहाँ पे पैंतीस बटे वाई अपॉन पैंतीस वाई अपॉन में हंड्रेड मैंने लिख लिया और यहाँ पे नाइन एक्स अपॉन में ट्वेंटी मैंने लिख लिया। अब ट्वेंटी से हंड्रेड चला जाएगा फाइव टाइम और फाइव से थर्टी फाइव चला जाएगा सेवन टाइम, तो आपका रेशो बन के क्या आया, एक्स और वाई का ratio seven is to nine आ गया। यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। I hope कि आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। थोड़ा सा आपका ये कैलकुलेशन वाला पोर्शन जो है ये थोड़ा सा ध्यान से करना है, क्योंकि अगर थोड़ा सा भी ध्यान इधर उधर भटक गया तो आपका आंसर गलत आ सकता है। ठीक है, चलिए अगर समझ में नहीं आया तो कमेंट बॉक्स में बेचक बता दीजिएगा, फिर नेक्स्ट वीडियो में कवर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, किसी राशि का साधारण ब्याज मूलधन का दो सही सात बटे नौ प्रतिशत है। यदि ब्याज पर दिए जाने वाले मूलधन की अवधि के वर्ष ब्याज की वार्षिक दर के बराबर हो तो ब्याज की क्या दर होगी आपको बताना है। यानी कि बेसिकली यहाँ पे बताया जा रहा है रेट जो है और ईयर जो है वो दोनों इक्वल है। यानी कि मान लीजिए, बस एक बता रहा हूँ, अगर पाँच वर्ष मतलब टाइम अगर फाइव ईयर का दे रखा है तो रेट भी आपका फाइव परसेंट ही है। ठीक है, यहाँ पे इस लाइन को पढ़िए, यदि ब्याज पर दिए जाने वाले मूलधन की अवधि अवधि के वर्ष यानी कि अवधि के वर्ष यानी कि ईयर ब्याज की वार्षिक दर के बराबर है यानी कि रेट के बराबर है तो ब्याज की क्या दर होगी ये आपको बताना है, रेट आपको बताना है। ठीक है, टाइम और आर जो है ईयर और वो बराबर है एक दूसरे के। ठीक है, अब तो यहाँ पे यहाँ पे जो बोला जा रहा है साधारण ब्याज क्या है, मूलधन का दो सही सात बटे नौ प्रतिशत है, तो नौ दो सही सात बटे नौ को मैं क्या लिख सकता हूँ, पच्चीस बटे नौ एक्स। पच्चीस बटे नौ एक्स क्यों, क्योंकि ये मूलधन का दो सही नौ बटे प्रतिशत है, तो नौ दूनी अट्ठारह प्लस सात तो पच्चीस बटे नौ एक्स का जब मैं पच्चीस बटे नौ निकालूंगा तो पच्चीस बटे नौ एक्स हो जाएगा ये। ठीक है, तो यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं है। अब P into R into T upon hundred हम करेंगे, मैंने जो मूलधन है उसको एक्स माना है, ठीक है, तो उसको एक्स यहाँ पे लिख लेते हैं। आर और टी को यहाँ पे दोनों को इक्वल बताया गया तो मैं आर मल्टीप्लाई आर लिख सकता हूँ अपॉन में हंड्रेड। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, बस क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, कुछ नहीं करना है। यहाँ पे देखिए एक्स से एक्स कट जाएगा, यहाँ पे कितना बचेगा आर मल्टीप्लाई आर यानी कि आर का स्क्वायर और इधर दोनों की मल्टीप्लाई होगी तो कितना हो जाएगा आपका पच्चीस सौ और अपॉन में आपका नाइन बच जाएगा। आर स्क्वायर है इसका मतलब ये कितना हो जाएगा पचास का स्क्वायर है तो फिफ्टी अपॉन नाइन का किसका स्क्वायर है थ्री का, तो फिफ्टी अपॉन थ्री हम लिख लेंगे, थ्री से फिफ्टी जाएगा कितना सोलह से दो बटे तीन परसेंट। तो आर का जो रेट यानी कि रेट जो आपका आया है वो आया सोलह से दो बटे तीन परसेंट, राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों अगर समझ में आ रहा है ना तो बिल्कुल बता दीजिए कमेंट बॉक्स में, जल्दी से कमेंट करके, ताकि मुझे क्लियर हो सके कि आपको चीज़ें समझ में आ रही हैं। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
तो देखिए नेक्स्ट आपका जो क्वेश्चन है यहाँ पे बोला जा रहा है तीन संख्याओं में से दूसरी संख्या पहली संख्या की दुगनी तथा तीसरी संख्या की तिगुनी है। यदि इन तीनों संख्याओं का औसत बयालीस सॉरी चवालीस हो तो सबसे बड़ी संख्या कितनी है ये आपको बताना है। देखिए थोड़ा ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे बोला जा रहा है तीन संख्याओं में से दूसरी संख्या जो है पहली संख्या की तो दुगनी है और तीसरी संख्या की तिगुनी है। तो मैं बी से ही मान के चलूंगा, यानी कि अगर मैं बी को कुछ भी रखूं, कुछ भी रखिए आप, यहाँ पे मैंने सिक्स रखा तो ये इससे तो दुगनी होनी चाहिए और इससे तीन गुनी होनी चाहिए। तो जब इससे दुगनी रखूंगा तो इससे ये थ्री हो जाएगी और ये टू हो जाएगी। अगर आप यहाँ पे कुछ बड़ी संख्या भी रखते हैं तो तब भी आपका रेशो फाइनल में यही निकल के आएगा। आप हंड्रेड मान के देख लीजिए, यहाँ पे क्या रखेंगे आप, हंड्रेड रख लीजिए, ठीक है। यहाँ पे इससे दुगनी है तो इसे यहाँ पे हम फिफ्टी रख लेंगे, इससे तिगुनी है तो यहाँ पे कुछ और यहाँ पे बट पॉइंट में आ जाएगा। तो मतलब कुछ भी ऐसी चीज़ मान के चलेंगे तो पॉइंट में नहीं आना चाहिए, ठीक है। तो आप इस किसी भी रेशो से बना के कर सकते हैं। अब यहाँ पे बोला जा रहा है जो इनकी तीनों संख्याओं का औसत है वो चवालीस है, तो तीनों संख्याओं का औसत चवालीस है, इसका मतलब आप थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे। जब औसत निकालते हैं हम क्या करते हैं, टोटल नंबर यानी कि सम ऑफ थ्री नंबर, इन तीनों नंबर का सम किया होगा और उसे थ्री से डिवाइड कर दिया होगा, ठीक है। ये तो क्या होगा, औसत कितना है चवालीस। अब उसका टोटल निकालने के लिए हम क्या करेंगे, अब पहले डिवाइड किया था अब मल्टीप्लाई कर देंगे, तो 44 की मल्टीप्लाई थ्री में करेंगे तो 132 आपका आ जाएगा। अब यहाँ पे पूछा जा रहा है सबसे बड़ी संख्या कितनी है, तो सबसे बड़ी संख्या का जो आपका वो है रेशो कितना है, सिक्स है। तो इन तीनों को प्लस करिए तो छः और तीन नौ और दो ग्यारह, यानी कि एक सौ बत्तीस को ग्यारह से भाग करूंगा और छः से मल्टीप्लाई कर दूंगा, क्योंकि सबसे बड़ी यहाँ पे संख्या पूछी गई है। तो 132 को 11 से भाग किया, 6 से मल्टीप्लाई कर दिया तो 72 आपका आ गया, तो 72 ही आपका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों समझ में आया ना? तो समझ में आ रहा है तो बताते रहिए। मेनली जो इस क्वेश्चन में टो, टोटल मतलब पूरा कॉन्सेप्ट था वो रेशो पे ही डिपेंड था। अगर आप रेशो निकाल लेते हैं तो क्वेश्चन ईजिली कर लेते हैं, ठीक है। अगर आपको रेशो नहीं बनाना आ रहा है तो मैं एक और एग्जाम्पल दे देता हूँ आपको, ठीक है। रेशो जैसे मतलब आप कुछ भी मानिए, बीच में मान लेते हैं थर्टी, इससे दुगनी है ए वाले से, बी का हमें थर्टी मिल गया, ए का कितना हो जाएगा, इससे आधा हो जाएगा, यानी कि इससे दुगना हो जाएगा। अब इसका तीन गुना बोला है तो इसे थ्री से डिवाइड करिए तो सी का ये यानी कि दस हो जाएगा। तो ये दस इससे तीन गुना है, इससे दो गुना है बी, तो अब इसको फिर आप उसी चीज़ पे लेके आ सकते हैं, यानी कि आप इसको पाँच से कट करेंगे, पाँच दूनी दस, पाँच छिका तीस और पाँच तिया पंद्रह, तो फिर आपका रेशो वही आ गया three is to six is to two. मतलब आप कोई भी नंबर मान के चलिए, रेशो फाइनल में यही बन के आएगा। दोस्तों समझ में आया ना? अगर समझ में अभी भी नहीं आया तो बता दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए एक क्वेश्चन आपका ये पूछा जाता है, तीन संख्याएं two is to three is to four के अनुपात में हैं तथा इनके वर्गों का योग सेवन ट्वेंटी फाइव है, इनमें सबसे बड़ी संख्या क्या है? तो देखिए वर्गों का योग यानी कि स्क्वायर यहाँ पे बोला गया है, तीनों संख्याओं का जो स्क्वायर का योग है वो 725 है। तो आपको क्या करना है, तीनों संख्या लिख लेनी है, टू एक्स, थ्री एक्स और फोर एक्स। इनका स्क्वायर करेंगे, फोर एक्स का स्क्वायर करेंगे यानी कि इसका स्क्वायर हो गया फोर, यानी कि फोर एक्स का स्क्वायर, फिर नाइन एक्स का स्क्वायर और सिक्सटीन का स्क्वायर, सिक्सटीन एक्स का स्क्वायर किसके इक्वल हो जाएगा, 725 के। तो 725 के इक्वल मैंने लिख लिया। अब यहाँ पे मैंने लिखा इन सभी को प्लस करके, तो ट्वेंटी नाइन एक्स स्क्वायर किसके इक्वल हो जाएगा, सेवन ट्वेंटी फाइव के। ठीक है भाई। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, एक्स स्क्वायर बराबर seven twenty five divide by twenty nine, तो ट्वेंटी फाइव आपका आ गया। एक्स स्क्वायर बराबर क्या ट्वेंटी फाइव, और एक्स की वैल्यू यहाँ पे फाइनल आपको पता चल गई फाइव है। अगर आपको एक्स की वैल्यू पता चल गई तो आप ये तीनों नंबर निकाल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे फाइव की मल्टीप्लाई करूँगा तो ये पहले वाला नंबर मिल जाएगा। तो यहाँ पे इसी तरीके से मैंने मल्टीप्लाई कर दी टू में, थ्री में और फोर में, तो टेन, फिफ्टीन और ट्वेंटी आपको मिल गया, यानी कि तीनों नंबर जो है वो मुझे मिल चुके हैं। पूछा था ती-, सबसे बड़ा इनमें संख्या कौन सी है, तो सबसे बड़ी इनमें बीस है, यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। ये क्वेश्चन भी बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो ध्यान दीजिएगा कैसे करना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट मैं आपको थ्री ईयर का कंपाउंड इंटरेस्ट निकालना बता देता हूँ, ये फाइनल क्वेश्चन है। और जो नेक्स्ट पार्ट रहेगा उसमें चार ईयर का कंपाउंड इंटरेस्ट निकालने की ट्रिक बताऊंगा। ट्रिक बहुत ही मज़ेदार इंटरेस्टिंग रहने वाली है, तीन साल की भी और चार साल की भी। चार साल से ज़्यादा नहीं पूछा जाता है, और जो दो साल का और एक साल का पूछा जाएगा आप उसको निकाल ही लेंगे। मेनली थ्री और फोर ईयर का ही प्रॉब्लम रहती है। अब यहाँ पे क्वेश्चन है कि प्रिंसिपल पंद्रह हज़ार है, टाइम थ्री ईयर का है, रेट आठ परसेंट है, कंपाउंड इंटरेस्ट आपको बताना है। ट्रिक है हमारी three three one, three three one कोई हार्ड चीज़ नहीं है, बस ट्रिक आपको इतनी याद रखनी है, थ्री थ्री वन। अब इसको क्या करना है, पंद्रह हज़ार का आठ परसेंट निकालिए, ठीक है। पहले साल में बारह सौ आया, दूसरे साल में बारह सौ का यानी कि जो भी इंटरेस्ट आता है आठ परसेंट निकालिए, नाइन्टी सिक्स आया, फिर तीसरे साल में नाइन्टी सिक्स का आठ परसेंट निकालिए, सेवन पॉइंट सिक्स आ गया। बस इन तीनों में मल्टीप्लाई कर दीजिए, थ्री थ्री की पहले में, दूसरे की थ्री में और तीसरे में वन में, यानी कि थ्री थ्री वन का तो ये बस इतना याद रखने के लिए कि तीन साल का है इसलिए वन और लगा दिया इसमें, बाकी काम इसमें थ्री थ्री का ही है, ठीक है। तो मल्टीप्लाई थ्री की की छत्तीस सौ आ गया, मल्टीप्लाई थ्री की की टू एट्टी एट आ गया, मल्टीप्लाई वन की की तो seven point eight six six eight आ गया। इन सभी को प्लस करेंगे three hundred eighty nine, sorry three thousand eight hundred ninety five point six eight आपका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि ये कंपाउंड इंटरेस्ट है। सिंपल था ना, समझ में आ गया। देखिए सबसे पहले पंद्रह हज़ार का निकाला आठ परसेंट, ये आया, फिर इसका आठ परसेंट नाइन्टी सिक्स, फिर इसका आठ परसेंट, फिर से ये, बस इसमें पहले में थ्री की मल्टीप्लाई, दूसरे में थ्री की मल्टीप्लाई, लास्ट वाले में वन की मल्टीप्लाई, ये आपका आया। इनको प्लस करके लिख दीजिए, राइट आंसर आपका बन गया। दोस्तों अगर समझ में आया तो।